इस वीडियो में हम प्रश्नावली 7A के क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर क्वेश्चन नंबर 30 तक करेंगे। बाकी अन्य क्वेश्चंस के लिए जो videos बनाए गए हैं उसके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 ये है। यहाँ पर एक चित्र बनाया गया है और इसमें ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ए बी सी डी है ये एक समांतर चतुर्भुज है। इसके बाद यदि भुजा ए बी को पी तक इस प्रकार बढ़ाया गया है कि, और देखो यहाँ पर फिगर में क्या गिवन है कि जो ए बी है वो बी पी के बराबर है, जो ये है और ये आपस में बराबर हैं। तो हमें सिद्ध करना है कि सी पी बराबर है सी क्यू के, हमें ये सिद्ध करना है। तो सी पी कहाँ पे है? सी पी है ये और सी क्यू है ये, इन दोनों को हमें बराबर प्रूफ करना है। तो देखो ये बराबर प्रूफ हो जाएंगे यदि हम इस त्रिभुज को यानी इस ट्रायंगल को और इस ट्रायंगल को आपस में सर्वांगसम प्रूफ कर दें तो ये बराबर हो जाएंगे। तो अब इन दोनों ट्रायंगल्स को आप ठीक से समझो, यानी मैं बात कर रहा हूँ इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल की, इनको हमें प्रूफ करना है सर्वांगसम। ऑलराइट, चीज़ें क्लियर हो गई यहाँ तक। तो कैसे करेंगे? अब यहाँ पे जो क्वेश्चन में शुरू में बात कही गई है कि ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, इसकी प्रॉपर्टी हम यूज़ करेंगे। देखो समांतर चतुर्भुज में क्या होता है? समांतर चतुर्भुज में आमने सामने की भुजाएं होती हैं बराबर, इस तरह से। इसके अलावा एक और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप इसको आगे बढ़ाते हो, देखो ये समांतर रेखाएं हैं, ये आप जानते हैं, तो जो ये कोण होगा वो इस कोण के बराबर होता है, ये ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि इनको हम संगत कोण कहते हैं, क्योंकि ये जो भुजाएं हैं आपस में समांतर हैं और इस वजह और ये तिर्यक रेखा है, तो इस वजह से ये कोण और ये कोण आपस में बराबर होंगे। यहाँ पे ये कोण और ये कोण की मैं बात कर रहा हूँ, ये आपस में बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि ये आपस में ये भुजाएं समांतर हैं। इसी प्रकार से क्योंकि ये भुजाएं समांतर हैं तो ये कोण और ये कोण आपस में बराबर होंगे और ये संगत कोण है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि एंगल डी ए बी बराबर है एंगल सी बी पी के, ठीक है, यानी ये कोण ये कोण बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि ये संगत कोण है और ये तो आपको पता ही कि ये दोनों भुजाएं आपस में समांतर हैं, ठीक है ना। इसके अलावा एंगल डी ए बी ये बराबर है एंगल क्यू डी सी के। ध्यान से देखो फिगर में क्यू डी सी कहाँ पर है, तो जैसे कि मैं अभी मैंने आपको समझाया कि ये बराबर है, अगेन ये संगत कोण है। तो यहाँ से हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि जो एंगल सी बी पी है ये बराबर है एंगल क्यू डी सी के, है ना, यानी ये कोण ये कोण बराबर है क्योंकि इनके दोनों बाएं पक्ष बराबर हैं।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से निष्कर्ष निकला है जो कि हमारी हेल्प करेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। अब इसके अलावा अब देखो यहाँ पे हम इनको वापस से क्लीन करते हैं, फिर से देखो मैं आपको समझाता हूँ। इतना तो हम प्रूव कर चुके हैं कि ये कोण और ये कोण बराबर हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप जानते हैं कि ये और ये भुजा बराबर है क्योंकि क्वेश्चन में दिया है, लेकिन साथ में जो ये भुजा है ये इसके भी तो बराबर है। तो देखो यहाँ पे जो ए बी है वो बराबर है बी पी के, क्योंकि क्वेश्चन में दिया है ये। साथ ही जो ए बी है वो डी सी के बराबर है। क्यों बराबर है? क्योंकि ये समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो ये तो इसलिए बराबर है। तो आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड में दोनों में ए बी है तो राइट हैंड बराबर होंगे, तो हम इस नतीजे पर पहुँच सकते हैं कि बी पी बराबर है डी सी। यानी हमने क्या प्रूव कर दिया है कि जो ये भुजा है ये इसके बराबर है। इसके अलावा अब क्योंकि ये और ये आपस में बराबर दिए हैं और साथ ही ये और ये तो बराबर होते ही हैं क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, इससे ये और ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि जो यहाँ पर भुजा बी सी है ये बराबर ए डी है। क्यों? क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं हैं। इसके अलावा जो क्यू डी है ये भी ए डी के बराबर है क्योंकि ये तो क्वेश्चन में ही दिया है ना। ओके, ए डी और क्यू डी आपस में बराबर हैं। तो यहाँ पर आप देखो राइट हैंड साइड दोनों में ए डी है तो लेफ्ट हैंड साइड बराबर हो जाएंगे, तो हम ये कह सकते हैं कि बी सी बराबर क्यू डी है। अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर हम देखें तो ये साइड और ये साइड इक्वल प्रूफ हम कर चुके हैं, ये एंगल और ये एंगल इक्वल प्रूफ कर चुके हैं और ये साइड और ये साइड इक्वल प्रूफ कर चुके हैं। तो साइड एंगल साइड से हो गए ना सर्वांगसम। तो फाइनली हम यहाँ पे लिखेंगे कि त्रिभुज, अब इन दोनों त्रिभुजों की हम बात करें, ठीक है, जिन्हें हम सर्वांगसम हमने प्रूव करना था। तो ये है त्रिभुज सी बी पी और त्रिभुज क्यू डी सी में। तो यहाँ पे जो सी बी पी की साइड बी पी है ये बराबर है डी सी के, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिखा गया है। इसके अलावा जो एंगल सी बी पी है ये बराबर है एंगल क्यू डी सी के, ठीक है। और रीज़न अगर आपको लिखना है तो आप कह सकते हैं कि ये अभी सिद्ध किया है, ऐसे यहाँ पे भी आप रीज़न लिख सकते हैं कि अभी सिद्ध किया है और है ना, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हमने प्रूव किया है। और इसके अलावा यहाँ पर जो बी सी है ये बराबर है क्यू डी के, क्योंकि ये भी हमने प्रूव किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये। तो इसीलिए साइड एंगल साइड से जो त्रिभुज सी बी पी है ये सर्वांगसम हो गया है त्रिभुज क्यू डी सी के, और इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि जो सी पी है यानी इस त्रिभुज की ये भुजा बराबर इस त्रिभुज की ये भुजा सी क्यू, और इसका रीज़न है CPCT से, ठीक है ना, hence proved. Well, I hope आपको ये सोल्यूशन अच्छे से समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित चित्र में ए बी बराबर पी सी है, तो यहाँ पे ये और ये बराबर हैं, ए बी बराबर पी क्यू है, ए सी बराबर है पी आर, और ये है और ये आपस में बराबर हैं। तो हमें सिद्ध करना है कि जो ये त्रिभुज ए बी सी है और ये त्रिभुज पी क्यू आर है ये आपस में सर्वांगसम है, ठीक है। एक चीज़ आप देखो, अगर जो हमें प्रूव करना है उसी बात पे ही फोकस करें तो हमारे पास ए बी सी और पी क्यू आर को सर्वांगसम प्रूव, अभी अभी क्या चीज़ें हमारे पास उपलब्ध हैं उन्हें सर्वांगसम प्रूव करने के लिए, तो हम ये देख सकते हैं कि ये साइड और ये साइड बराबर है, ठीक है, साथ में ये साइड और ये साइड भी बराबर है। अब इसके बाद जो है हमारे पास तीसरी चीज़ नहीं है, तो अगर हमारे पास ये साइड और ये साइड बराबर प्रूफ हो जाती है तो हम साइड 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 से इनको सर्वांगसम प्रूफ कर सकते हैं। और भी तरीके इसको प्रूफ करने के हैं तो उन पे भी हम आएंगे, लेकिन यहाँ पे पहली बात तो ये है कि हम इस बात पे फोकस रखें कि इस साइड और इस साइड को बराबर कैसे लेके आएँ। अगर हम इस ट्रायंगल को और इस ट्रायंगल को आपस में सर्वांगसम प्रूफ कर दें, उससे हमें क्या मिल जाएगा कि ये जो इतना हिस्सा है और इतना हिस्सा है ये CPCT से बराबर हो जाएगा। इसके बाद अगर हम इन दोनों को सर्वांगसम प्रूफ कर दें तो CPCT से हम इनको भी बराबर प्रूफ कर सकते हैं। फिर इन दोनों को प्लस करके हम इस नतीजे पर पहुंच सकते हैं कि बी सी बराबर क्यू आर है और तीसरी साइड भी बराबर हो जाएगी। तो यही करते हैं। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले यहाँ पर हमें देखना है कि ट्रायंगल ए एम बी और ट्रायंगल पी एन क्यू में इसमें अगर हम देखें तो एक तो ये 90 डिग्री है एंगल ए एम बी और पी एन क्यू दोनों 90 हैं, इसलिए दोनों बराबर हैं। इसके बाद जो ए बी है ये बराबर है पी क्यू के, क्योंकि क्वेश्चन में दिया है। और उसके बाद जो ए एम है ये बराबर है पी एन के, ये भी क्वेश्चन में दिया है। अब आप सोचो यहाँ पे क्या प्रॉपर्टी लगेगी, सोचिए। अगर आपको ये लगता है कि हम यहाँ पे बोलेंगे साइड साइड एंगल, तो गलत है, ऐसी कोई प्रॉपर्टी होती नहीं है। अगर आप बोलेंगे एंगल साइड साइड, ऐसी भी कोई प्रॉपर्टी नहीं होती है। अगर आप ये सोच रहे हो कि सर ये साइड हो गई, फिर हम घूम के इधर आ जाओ, ये एंगल हो गया, ये साइड हो गई, ना ये तो है ही नहीं ना, साइड एंगल साइड तो है ही नहीं, तो क्या है ये? तो यहाँ पे ये है आर एच एस प्रॉपर्टी। तो इसीलिए आर एच एस से ट्रायंगल ए एम बी सर्वांग सम है ट्रायंगल पी एन क्यू के। अब आपके मन में एक प्रश्न होगा कि सर ये आर एच एस क्या है? तो देखो आर एच एस जो सर्वांग समता का प्रतिबंध होता है, सर्वांग समता का एक प्रॉपर्टी, एक नियम होता है, उसमें आर का मतलब राइट एंगल है, यानी राइट एंगल का मतलब 90 डिग्री, तो ये आर हो गया, ये हो गया आर राइट एंगल। उसके बाद है ए बी, तो ए बी और पी क्यू आप देख सकते हैं, यह है कर्ण यानी हाइपोटेन्यूज। और इसके बाद ए एम और पी एन ये है साइड, तो ये आर एच एस प्रॉपर्टी है, ठीक है ना। और एक बारी अब ये सर्वांगसम प्रूव हो गए हैं तो आप हम कह सकते हैं कि देयरफॉर जो बी एम है ये बराबर है क्यू एन के, और किससे? CPCT से। तो I hope यहाँ तक तो चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और यही सेम अगर हम इसमें देखें इन दोनों ट्रायंगल्स में, तो हम ये लिख सकते हैं कि इसी प्रकार से देखो, यहाँ पर हम चलो इनको लिखते हैं ट्रायंगल ए एम सी और ट्रायंगल पी एन आर में। तो यहाँ पे सबसे पहले एंगल है एंगल ए एम सी बराबर एंगल पी एन आर, तो ये दोनों भी 90 90 हैं, इसलिए दोनों बराबर हैं। इसके बाद हाइपोटेन्यूज की बात करते हैं तो ए सी बराबर है पी ए पी आर के, और ये क्वेश्चन में ही दिया है।
और फिर है यहाँ पे साइड कि जो ए एम है ये बराबर है पी एन की, ये भी क्वेश्चन में दिया है। तो हम ये कह सकते हैं कि आर एच एस से ट्रायंगल ए एम सी ये सर्वांगसम है ट्रायंगल पी एन आर के। तो इससे हम इस नतीजे पर पहुँच सकते हैं कि एम सी बराबर एन आर हो गया है यहाँ पे, ठीक है। एम सी यानी जो ये है और एन आर ये है। अब ये बराबर हैं क्यों? क्योंकि ये CPCT से बराबर हैं, त्रिभुज सर्वांगसम प्रूव हो चुके हैं तो ये बराबर होते हैं। इसको हम समीकरण दो नाम देंगे। अब जो इक्वेशन नंबर वन है यहाँ पर, इक्वेशन नंबर टू है, इनको जोड़ेंगे हम। तो हम लिखेंगे कि समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, तो यहाँ पर हो जाएगा B M plus M C is equal to Q N plus N R. B M plus M C का मतलब है बी सी और Q N plus N R का मतलब है क्यू आर, ठीक है। यानी B M plus M C आप देख सकते हैं ये पूरा बी सी है और Q N plus N R आप देख सकते हैं ये पूरा क्यू आर है, ठीक है। यहाँ तक बातें समझ आ चुकी हैं। अब आप फोकस करो वापस से त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर पे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भुजा ए बी बराबर you know ये और ये बराबर है, ये तो क्वेश्चन में ही लिखा है कि ए बी बराबर है पी क्यू के। इसके बाद ए सी बराबर पी आर है, ये भी क्वेश्चन में दिया है, है ना, ये ए सी बराबर पी आर। और इसके बाद बी सी बराबर क्यू आर अभी हम प्रूव कर चुके हैं यहाँ पर, बी सी बराबर क्यू आर ये अभी सिद्ध किया है। तो तीनों साइड उनकी, तीनों संगत भुजाएँ बराबर हो गई, तो हम कह सकते हैं कि साइड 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 नियम से जो त्रिभुज ए बी सी है ये सर्वांगसम हो गया है त्रिभुज पी क्यू आर के, हेंस प्रूव्ड। तो I hope आपको ये सब अच्छे से समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 28 है, यहाँ पे हमें बताना है कि सिद्ध कीजिए कि एक समबाहु त्रिभुज की माध्यिकाएँ बराबर होती हैं। तो यहाँ पर एक समबाहु त्रिभुज बनाते हैं, इसकी माध्यिकाएँ, तो इसकी एक माध्यिका ये है और एक माध्यिका इसकी ये है।
ठीक है, और ऐसे ही इसकी तीसरी माध्यिका आएगी ये। हमें सिद्ध करना है कि ये जो तीनों माध्यिकाएं हैं ये बराबर हैं, A B C D E F. Okay, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि पहले दो माध्यिकाओं को प्रूव, अ, बराबर लेके आएंगे और उसके बाद देखो बहुत सिंपल है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम इन्हें दो दो करके प्रूव करेंगे। कहने का मतलब ये है कि फ़िलहाल फॉर the time being कुछ टाइम के लिए इसको यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है, ताकि थोड़ा सा क्लीन ये दिखे। तो यहाँ पे हम त्रिभुज लेंगे कौन कौन से, एक तो ये त्रिभुज, ठीक है, और दूसरा त्रिभुज लेंगे ये। तो हम लिखेंगे कि त्रिभुज ए डी बी और त्रिभुज बी ई सी में एक ये है और दूसरा त्रिभुज ये है। तो यहाँ पे क्या-क्या बराबर है, इनको सर्वांगसम हमें प्रूव करना है। तो सबसे पहले बात तो ए बी बराबर बी सी है, सिंपल। अब इसके अलावा आप जानते हैं कि जो माध्यिका होती है बिल्कुल मध्य बिंदु पे आती है, तो ये और ये आपस में बराबर होंगे, इसी प्रकार से ये और ये भी आपस में बराबर होंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि जो बी डी है ये बराबर है ई सी के या सी ई के, ठीक है ना, यानी ये जो है ये इसके बराबर है, है ना, क्योंकि ये तो समबाहु त्रिभुज है तो सभी भुजाएं बराबर होंगी तो उनके आधे आधे भी बराबर होंगे। इसके अलावा जो ये त्रिभुज है इसका एंगल बी इस त्रिभुज के एंगल सी के बराबर है और दोनों 60 डिग्री हैं। तो यहाँ पे हम देखो हमारे पास क्या है, यहाँ पे ये साइड इस साइड के बराबर हो गई और फिर ये कोण इस कोण के बराबर हो गया और इसके बाद ये साइड इस साइड के बराबर हो गई, तो साइड एंगल साइड हो गया। इसीलिए साइड एंगल साइड से हम ये कह सकते हैं कि त्रिभुज ए डी बी सर्वांगसम है त्रिभुज बी ई सी के। और एक बार ये सर्वांगसम प्रूव हो गए तो हम लिख सकते हैं कि ए डी बराबर बी ई है CPCT से, ठीक है। और अब जो है एक लाइन ये ड्रॉ कर दो यहाँ पे और इसको हम नाम दे देते हैं एफ। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि इसी प्रकार से जो BE है वो बराबर हो जाएगा सी, जो BE है वो सी एफ के बराबर हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि देखो ए डी और बी ई बराबर हैं और बी और सी एफ बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि जो ए डी है वो बराबर बी ई है और वो बराबर सी एफ है। तो इसका मतलब त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज की सभी माध्यिकाएँ बराबर होती हैं, हेंस प्रूव्ड। आपके मन में प्रश्न होगा कि सर आपने कैसे लिख दिया कि ये आपके मन में चल रहा है। देखो जब हमें एक जैसे तरीके से प्रूव करने होते हैं तो बार बार हम प्रूव नहीं करते हैं, यानी हमें जो है अगर इन दोनों को बराबर प्रूव करना है कि जो BE है और जो सी एफ है इसको अगर हमें बराबर प्रूव करना है, तो इसको हटा देते हैं कंफ्यूजन। तो यहाँ पे भी हमारे पास सेम प्रोसेस होगा जो हमने पहले प्रूव हमने यूज़ किया है। उस केस में हम क्या करेंगे कि इसको यहाँ से हटा देंगे ताकि कंफ्यूजन ना हो। और अब हमारे पास क्या है कि इन दोनों त्रिभुजों की अगर हम बात करें तो जो ये साइड है, ठीक है, यानी अगर मैं इस त्रिभुज की बात करूं और साथ में मेरे पास ये वाला त्रिभुज है, अगर मैं इन दोनों त्रिभुजों की बात करूं तो क्या होगा ये, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भुजा ई सी है यानी ये ये इसके बराबर होगी एफ बी। इसके अलावा ये कोण ये कोण बराबर होगा, यानी एंगल सी बराबर एंगल बी, और इसके बाद जो बी सी भुजा वो दोनों के लिए कॉमन है। तो अगर आप चाहो तो इसको पूरा डिटेल में लिख सकते हो। और इससे हमारे जो ट्रायंगल है ये साइड एंगल साइड से ये ट्रायंगल सर्वांगसम हो जाएंगे। ट्रायंगल एक हमने लिया ई सी बी और दूसरा जो ट्रायंगल है वो है एफ बी सी, और ये CPCT से आ, क्या कहते हैं इसको, साइड एंगल साइड से ये सर्वांगसम है। और इसके बाद हो जाएगा कि बी ई बराबर सी एफ। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है ना, इसको ये कर लो और इसके बाद फिर यहाँ पे ये लिख दो और ये तीनों बराबर हो गए। तो I hope आपको ये सोल्यूशन समझ आ गया होगा।
क्वेश्चन नंबर 29 है और इसमें आप देख सकते हैं ए बी सी डी एक वर्ग दिया है, ई एफ बी डी के समांतर है। तो बेसिकली जो ये ई एफ ये लाइन जा रही है ये बी डी के समांतर है और हमें और जो आर है वो ई एफ का मध्य बिंदु है, तो आर ई एफ का मध्य बिंदु है, यानी ये और ये बराबर है, ठीक है।
सिद्ध कीजिए बी ई बराबर डी एफ। बी ई बराबर डी एफ हमें सिद्ध करना है, यानी ये दोनों बराबर सिद्ध करना है। देखो ये कैसे होंगे। यहाँ पर पहली बात तो ये है, इस क्वेश्चन को बहुत सारे तरीके से किया जा सकता है। मुझे जो ऐसा लगता है कि जो सबसे आसान होगा आपके लिए समझने के लिए, मैं उस तरीके से आपको कराऊंगा, और जो एकदम सही मेथड है आप एग्जाम में करेंगे पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो देखो, सबसे पहली बात जो इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है कि ये दोनों समांतर रेखाएं हैं। समांतर रेखाएं, इनकी एक क्वालिटी होती है। अगर मान लो कि ये दोनों रेखाएं समांतर हैं और एक रेखा इनको ऐसे काटती हुई जाती है, तो ये और ये कोण बराबर होते हैं और इनको हम संगत कोण कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये कोण और ये कोण बराबर होंगे, संगत कोण होंगे। ठीक है, पहली बात तो ये है कि जो एंगल डी बी सी है वो क्या है। एंगल डी बी सी बिल्कुल 45 डिग्री है। इसका क्या कारण है? क्योंकि अगर मैं बात करूं इस, इस त्रिभुज की, अगर मैं बात करूं तो इसमें ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसका ये 90 डिग्री है। तो फिर क्या होता है कि जब एक 90 होता है तो बाकी दोनों कोण बराबर होते हैं और उनको प्लस करके 90 आता है। तो इस वजह से ये भी 45 होगा और ये भी 45 होगा। दूसरा आप ये समझ लो कि जो यहाँ पे हमारे पास ये विकर्ण है, ये इस 90 डिग्री को दो बराबर कोण में बांटता है, तो ये कोण और ये कोण दोनों ही 45-45 डिग्री हैं। कहने का मतलब ये है कि ये 45 डिग्री है। अब अगर ये 45 है तो एंगल, ध्यान से देखो मैं किस एंगल की बात कर रहा हूं, एफ ई सी, ठीक है ना। किस एंगल की बात की मैंने यहाँ पे, इस एंगल की बात की। ये किसके बराबर है? ये तो इसके बराबर है, एंगल डी बी सी। अब ये बराबर क्यों है? क्योंकि संगत कोण है जो मैं अभी आपको समझा रहा था, ये और ये कोण बराबर है। इससे क्या होगा कि एंगल एफ ई सी जो ये है ये आ जाएगा 45 डिग्री। आया ये बात समझ आई? अच्छा, अब यहां पर अगर मैं इस कोण की बात करूं यानी angle C D B, angle C D B जो है ये भी 45 डिग्री है, है ना, ये 45 डिग्री है और साथ ही ये दोनों कोण संगत कोण हैं, ठीक है ना, ये और ये। तो एंगल ई एफ सी बराबर हो जाएगा एंगल बी डी सी, लिखो या सी डी बी, दोनों बराबर हैं। क्यों बराबर हैं? क्योंकि ये भी संगत कोण है।
इस वजह से ये भी 45 डिग्री हो गया है, यानी एंगल ई एफ सी। तो अब ये दोनों कोण 45 45 डिग्री हो गए हैं। तो अगर आप फोकस करें ट्रायंगल ई सी एफ में, इस ट्रायंगल पे अगर आप फोकस करें तो ये यहाँ पे कोण, ये जो कोण है इस कोण के बराबर हो गया है, यानी एंगल एफ ई सी ये बराबर है एंगल ई एफ सी के। और क्योंकि ये कोण बराबर है तो उनकी सामने की भुजाएं भी बराबर होंगी और ये समद्विबाहु त्रिभुज होगा, इसलिए ई सी बराबर एफ सी, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि बराबर कोणों के सामने बराबर भुजाएं होती हैं, बराबर कोणों के सम्मुख बराबर भुजाएं होती हैं, ठीक है। इतना समझ आ गया। यानी अभी तक क्या हमें मिला है कि ये और ये बराबर हैं। अब आप ऑलरेडी जानते हो कि बी सी बराबर डी सी है। क्यों? क्योंकि वर्ग की भुजाएं तो बराबर ही होती है ना, ये वर्ग की भुजाएं हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इसको नाम दे देते हैं समीकरण नंबर एक और ये समीकरण नंबर दो है। तो समीकरण दो से समीकरण एक को माइनस कर देंगे। समीकरण दो से समीकरण एक को घटाने पर तो यहाँ पर हो जाएगा B C minus E C बराबर D C minus F C. अब B C minus E C देखो क्या है यहाँ पर, ध्यान से देखो, बी सी या ये पूरा है माइनस ई सी ये है, तो जब माइनस करेंगे तो ये बी ई बचेगा ना, फिर इतना ही, तो ये तो है B E. D C minus F C क्या है, तो डी सी ये पूरा है और एफ सी ये है, तो ये माइनस होके आएगा डी एफ, और ये पहला पार्ट प्रूव हो चुका है। तो देखो सिंपली हमने क्या किया, हम इसको 45 डिग्री लेके आए, इसको भी 45 डिग्री लेके आए, हमें पता चल गया कि दोनों कोण बराबर हैं तो उनके सामने की भुजाएं बराबर होंगी और फिर इनमें से माइनस कर लिया। तो आप समझ सकते हैं किस तरह से हुआ है। अब इसका हम सेकंड पार्ट करेंगे, तो सेकंड पार्ट करेंगे तो मैं इसको जो अभी किया है उसे मैं इरेज कर रहा हूँ, ठीक है, आप इसे नोट कर लीजिए।
अब हमारे पास इसका सेकंड पार्ट है और इसमें हमें प्रूव करना है कि जो ए आर है, ये जो रेखा जा रही है, ये कोण बी ए डी को, यानी ये जो कोण है इसको समद्विभाजित करती है। समद्विभाजित करने का मतलब क्या है कि ये जो कोण है ये इस कोण के बराबर है, हमें ये प्रूव करना है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर ये कोण बरा, ये बराबर प्रूफ कैसे करेंगे हम, इसके लिए सबसे पहले देखो, इसके लिए सबसे पहले हमें प्रूफ करना होगा कि ये और ये कोण आपस में बराबर हैं और ये और ये कोण आपस में बराबर हैं। ठीक है ना, इस तरह से। तो फिर क्या होगा, हम इसे और इसे जोड़ देंगे और इसे और इसे आपस में जोड़ देंगे। आपको बात समझ आ रही है? तो अब हम यहाँ पर एक एक करके इनको, पहले तो हम इन्हें इक्वल प्रूव करते हैं और इसके लिए हम किस चीज़ की हेल्प लेंगे। देखो हमारे पास अभी तक जो उपलब्ध जानकारी है, यानी फर्स्ट पार्ट में हम जो प्रूव कर चुके हैं वो है कि बी ई बराबर है डी एफ। तो हम यहाँ पर लेंगे त्रिभुज ए बी ई तथा त्रिभुज ए डी एफ में। अब इन दोनों त्रिभुजों को अच्छे से देखो जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। इसमें आप नोटिस करेंगे कि जो ए बी है ये बराबर है ए डी के। क्यों बराबर है? क्योंकि ये भुजाएं हैं वर्ग की, वर्ग की भुजाएं हैं। इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखें तो ये दोनों कोण बराबर हैं। ठीक है, मैं किन त्रिभुजों की बात कर रहा हूँ, एक त्रिभुज ये है और दूसरा त्रिभुज ये है, इधर वाला। इन त्रिभुजों पे फोकस करो। उसके बाद एंगल ए बी ई ये बराबर है एंगल ए डी एफ के, दोनों 90 हैं। और इसके बाद जो हमने अभी प्रूव किया है कि बी ई बराबर डी एफ, ये तो हमने अभी सिद्ध किया है। तो इससे क्या हमें मिला, इससे मिला हमें कि त्रिभुज ए बी ई जो है ये सर्वांगसम है त्रिभुज ए डी एफ के। अब किस नियम से सर्वांगसम है ये? ये है साइड एंगल साइड से।
ठीक है, क्लियर। अब एक बार ये सर्वांगसम प्रूफ हो चुके हैं तो हम क्या-क्या रिजल्ट यहाँ पे लिख सकते हैं। देखो बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट एक तो ये है कि एंगल बी ए ई बराबर है एंगल डी ए एफ के CPCT से, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये, और इसको हम समीकरण नंबर एक नाम दे देंगे, और जो दूसरा रिजल्ट है वो अभी हम बाद में लिखेंगे। दूसरा रिजल्ट वैसे ये है कि जो, अ, चलो अभी लिख देते हैं कि ए ई बराबर यहाँ पे ए एफ आ चुका है और ये भी CPCT से है। अब ये हमने क्यों लिखा है, क्योंकि अभी आगे काम आएगा ये। कब काम आएगा देखो, अब यहाँ पर हम, अब देखो जैसे मैंने कहा कि ये दोनों तो बराबर प्रूफ हो चुके हैं, अब इनकी बारी है बराबर प्रूफ होने की। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लेंगे, ध्यान से देखो, त्रिभुज ए आर ई तथा ए आर एफ में, इन दोनों त्रिभुजों में देखो तो यहाँ पर हमें इन्हें सर्वांगसम प्रूफ करना है, जो कि बहुत ही आसान है। तो एक तो ये है कि ये दोनों बराबर हैं, क्वेश्चन में ही लिखा है ना, आर ई एफ का मध्य बिंदु है, और ये हम अभी बराबर प्रूफ कर चुके हैं यहाँ पे, और एक तो कॉमन ही है, तो बस हो गया साइड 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 से बड़े आराम से। तो यहाँ पे देखो ए ई बराबर ए एफ है, ये हमने अभी सिद्ध किया है। इसके बाद यहाँ पर है ई आर बराबर एफ आर, ये क्वेश्चन में दिया है, और जो ए आर है ये दोनों के लिए कॉमन है। तो यहाँ पर हम कहेंगे इसीलिए साइड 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 नियम से त्रिभुज ए आर ई सर्वांग सम है त्रिभुज ए आर एफ के, ठीक है। और इससे क्या मिलेगा हमें, इससे मिला कि एंगल ई ए आर बराबर है एंगल एफ ए आर के। इसको समी, और कैसे बराबर है, CPCT से। इसको हम समीकरण नंबर दो नाम दे देते हैं। अब यहाँ पर हम इन्हें ऐड करेंगे तो हम लिखेंगे कि समीकरण एक और दो को जोड़ने पर अब इनको जोड़ेंगे हम तो समीकरण नंबर देखो एक और दो दोनों को देखो, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा angle B A E plus angle E A R. आप दोनों समीकरणों को देखो, एक और दो को, ये बराबर हो जाएगा angle D A F plus angle F A R. तो इसका मतलब ये हो, ये हो जाएगा एंगल बी ए ई और ई ए आर को मिला के होगा एंगल बी ए आर, और एंगल डी ए एफ और एफ ए आर को मिला के होगा एंगल डी ए आर। हो, ओके, तो हो गया ना, ये दो, ये दोनों कोण बराबर हो गए। तो हम ये कह सकते हैं कि इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि A R angle B A D को समद्विभाजित करती है। ओके, अब तीसरा पार्ट ये है कि हमें ये बताना है कि जो ए आर है अगर उसको और बढ़ाया जाए तो सी को सी से होकर जाएगी, ठीक है। तो अभी हम वो करेंगे और इसको भी नोट कर लीजिए, मैं इसको यहाँ से मिटाने वाला हूँ। इसका जो तीसरा पार्ट है इसमें हमें ये बताना है कि अगर ए आर को बढ़ाया जाए तो सी से होकर जाती है, मतलब ये जो ए आर लाइन जा रही है अगर हम इसको और बढ़ा दें तो ये सी से होकर जाएगी, हमें ये बताना है। ओके, तो देखो ये तो आप जानते हैं कि जो एंगल ए आर है यानी जो लाइन ए आर है, देखो चूंकि जो ए आर है ये एंगल बी ए डी को समद्विभाजित करती है, जो सेकंड पार्ट में हमने देखा है, वो प्रूव किया है, वही है, वही मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। समद्विभाजित करती है, इसीलिए अब ये इस कोण को समद्विभाजित करती है तथा साथ ही और हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि विकर्ण, जो विकर्ण है वो वर्ग के कोण को समद्विभाजित करता है, कोण को समद्विभाजित करता है, है ना। विकर्ण वर्ग के कोण को समद्विभाजित करता है, ध्यान रखना। तो हम ये कह सकते हैं कि जो विकर्ण है ये ए आर के संपाती है, यानी मान लो कि जो ए सी है ये विकर्ण है, ठीक है ना भाई। ए सी विकर्ण तो हमने अभी ये ड्रॉ किया है, इससे पहले तो यहाँ पे ए आर था, तो ए आर जो है और ए सी दोनों संपाती होंगी, इसीलिए यानी एक दूसरे के ऊपर आएंगी। संपाती होने का मतलब एक दूसरे के ऊपर आएंगी, यानी ए आर ए सी के संपाती है, यानी बिल्कुल एक ही रेखा है वो। तो हम ये कह सकते हैं कि आर को बढ़ाने पर वह सी से होकर जाएगी। I hope ये आपको समझ आ गया होगा। अब यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टी है, तो इसमें ए बी बराबर ए सी है, ये जो चित्र यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पे जो ए सी है, ए बी है, वो ए सी के बराबर है, फाइन। अच्छा, इसको समीकरण नंबर एक नाम देते हैं क्योंकि हमें ज़रूरत पड़ेगी इसकी। अच्छा, इसके बाद बिंदु एम और एन इस प्रकार से हैं कि बी एम बराबर सी एन है। जो बी एम है वो सी एन के बराबर है, इसको हम समीकरण नंबर दो नाम दे देंगे। तो हमें प्रूव करना है कि ए एम बराबर ए एन, पहला ये है, बड़ा आसान है ये। देखो ये और ये तो बराबर दिए हैं, साथ में ये और ये भी बराबर दिए हैं। तो अगर इस पूरे से मैं इतने को माइनस कर दूं तो ये बचेगा, और इस पूरे से अगर मैं इतने को माइनस करूं तो ये बचेगा। यही यहाँ पर हम करेंगे। तो माइनस करेंगे हम घटाने पर, तो ये हो जाएगा A B minus B M बराबर A C minus C N. तो ए बी में से बी एम को घटाया तो क्या बचा, ए एम बचा, और ए सी में से सी एन को घटाया तो ए एन बच गया। हैंस प्रूव्ड, सिंपल, ठीक है ना। अब यहां पर सेकंड पार्ट है, इसमें त्रिभुज ए एम सी और त्रिभुज ए एन बी को सर्वांगसम प्रूव करना है। तो हम लिखेंगे त्रिभुज ए एम सी और त्रिभुज ए एन बी में त्रिभुज ए एम सी कौन सा है, ये है, और त्रिभुज ए एम बी कौन सा है, ए एन बी ये है। तो इन दोनों त्रिभुजों को हमने ले लिया। अब देखो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले तो यहाँ पर ए बी बराबर ए सी है क्योंकि ये क्वेश्चन में दिया है। एंगल ए दोनों के लिए कॉमन है, और साथ ही जो ए एन है, देखो अगर मैं इस त्रिभुज की बात करूं तो इस त्रिभुज में तो ए एन आ रहा है ना, यानी ए एन बराबर है, और अगर मैं बात करूं इस वाले त्रिभुज की तो ये बराबर आ रहा है ए एम के, ठीक है। और वैसे भी ये क्यों बराबर है, क्योंकि अभी हमने प्रूव किया है, अभी सिद्ध किया है, ठीक है। तो यहाँ पर इनको हम इरेज कर देंगे और यहाँ पर हो जाएगा, देखो ये साइड है, ये एंगल है और ये साइड है, तो हम लिखेंगे कि साइड एंगल साइड से जो त्रिभुज ए एम सी है ये सर्वांग सम है त्रिभुज ए एन बी के। ओके, और एक बार ये सर्वांग सम आ चुके हैं तो हम इसको तीसरा पार्ट भी हो जाएगा लगे हाथों कि इसीलिए जो बी एन है वो बराबर हो जाएगा सी एम के CPCT से, है ना, क्योंकि एक बार ये सर्वांग सम प्रूव हो गए तो इस त्रिभुज का ये भुजा और जो दूसरा त्रिभुज है जो हमने इसके साथ सर्वांग सम प्रूव किया इसके इस वाली भुजा के बराबर होगा, तो संगत भुजाएं आपस में बराबर हो जाएंगी, इसलिए ये बराबर है CPCT से हमने कर दिया है, ठीक है। और जो इसका फोर्थ पार्ट है वो देखते हैं। तो ट्रायंगल बी एम सी, तो बी एम सी ये ट्रायंगल है और दूसरा है सी एन बी यानी ये ट्रायंगल, इसको हमें सर्वांगसम प्रूव करना है, जो कि मुश्किल नहीं है। क्यों नहीं है मुश्किल? क्योंकि ये तो हमारे पास पहले ही बराबर दिए हैं, ओके। और ये जो है यानी ये और हम ये तो हम पहले अभी जस्ट अभी निकाला ना हमने इसमें तीसरे पार्ट में, और ये कॉमन है तो बड़े आराम से हो गए। हम लिखेंगे यहाँ पर त्रिभुज बी एम सी और त्रिभुज सी एन बी में, इन दोनों त्रिभुजों में क्या, तो यहाँ पर जो बी एम सी है उसका बी एम बराबर है सी एन बी के सी एन के। इसके बाद जो बी एम सी है उसका, उसकी जो साइड है, ये जो यहाँ पर साइड है सी एम, ये जो बी एन, ये जो दूसरा वाला ट्रायंगल है इसकी साइड बी एन के बराबर है, है ना। यानी जो ब्लू वाला ट्रायंगल है उसकी सी एम साइड, जो मैं इस साइड की बात कर रहा हूँ, ये और ये बराबर है, और जो बी सी है दोनों के लिए कॉमन है।
तो side angle, side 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 नियम से हम कह सकते हैं कि साइड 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 से ट्रायंगल बी एम सी सर्वांगसम है ट्रायंगल सी एन बी के, हेंस प्रूफ्ड। ओके, तो I hope आपको ये सोल्यूशन अच्छे से समझ आ गया होगा। इसी के साथ ये पार्ट समाप्त होता है। अन्य पार्ट्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.